Rajasthan के रजवाड़ों ने किया Gujarat को ढेर, Points Table में हुआ बड़ा उलटफेर। जी हां, rajasthan royals और gujarat titans के बीच संडे के डबल हेडर इनकाउंटर के दूसरे मुकाबले में rajasthan royals ने gujarat titans को तीन विकेटों से मात दे दी है। यह मुकाबला काफी दिलचस्प हुआ और बीसवें ओवर में इसकी समाप्ति हुई। एक वक्त तक जहां gujarat titans इस मुकाबले को आसानी से अपने नाम करती हुई दिख रही थी, वहां संजू सैमसन और सिमरन हेटमेयर की अद्वितीय, अविश्वसनीय और अद्भुत पारियां आई, जिसके वजह से gujarat titans को इस मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। वहीं rajasthan royals ने मैच में पीछे बने रहते हुए भी इस मैच को अपने नाम कर लिया है और Points Table में बहुत बड़ा उलटफेर कर दिया है। Points Table देखने से पहले मैच के रिपोर्ट कार्ड को एक नजर डाल लेते हैं कि किसने कितना स्कोर किया। gujarat titans ने यहां पे पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवरों में एक सौ सतहत्तर रनों का स्कोर स्कोर बोर्ड पे लगाया। शुभमन गिल ने उनके तरफ से शानदार पैंतालीस रनों की पारी खेली, चौंतीस गेंदों का सामना किया जिसमें चार चौके और एक छक्के जड़े। तो वहीं साई सुदर्शन आज कुछ खास नहीं कर पाए। हार्दिक पांड्या भी उतना कुछ प्रभावित नहीं कर पाया, अट्ठाईस रन बनाए, उन्नीस गेंदों पे तीन चौके और एक छक्के शामिल थे। तो वहीं डेविड मिलर ने अंतिम में जाते जाते अपने स्ट्राइक रेट को भी सुधारा और एक अच्छी पारी खेली छियालीस रनों की तीस गेंदों में और जिसमें तीन चौके और दो छक्के शामिल थे। अगर हम बात करें rajasthan royals के सबसे सफल बॉलर की तो वो संदीप शर्मा रहे, जिन्होंने चार ओवरों में पच्चीस रन देते हुए दो विकेट अपने नाम किए। अगर हम बात करें rajasthan royals के चेज की तो यहां पे सिर्फ और सिर्फ दो बल्लेबाजों ने इस चेज को चलाया और इन्हीं दो बल्लेबाजों की पारी थी जिसकी वजह से राजस्थान मैच में पीछे रहते हुए इस मैच को अपने नाम करने में सफल रही। सैमसन ने साठ रनों की पारी खेली, बत्तीस गेंदों का सामना किया, एक सौ सत्तासी का इनका जबरदस्त स्ट्राइक रेट था जिसमें तीन गेंदों पे तीन छक्के राशिद खान जैसे बॉलर का भी शामिल है और वहीं से पूरे मैच मोमेंटम को इन्होंने चेंज कर दिया था राजस्थान की रॉयल्स, rajasthan royals की तरफ। जिसमें अगर हम बात करें इनके चौके और छक्कों की तो तीन चौके और छह छक्के सैमसन ने अपनी इस पारी के दौरान जड़े। तो वहीं सिमरन हेटमेयर ने शानदार छप्पन रनों की पारी खेली, छब्बीस गेंदों पे दो चौके और पांच छक्के, और ये इंश्योर किया कि rajasthan royals लास्ट में फिनिश करे और इस मैच को भी अपने नाम कर ले। अगर हम बात करें gujarat titans के बॉलिंग अटैक की तो सामी उनके सबसे सफल बॉलर रहे, चार ओवरों में एक मेडन करते हुए पच्चीस रन देकर तीन विकेट निकाला। उनके अलावा राशिद खान ने चार ओवरों में छियालीस रन देते हुए दो विकेट अपने नाम किए। तो इस जीत के साथ rajasthan royals ने यहां पे Points Table में बड़ा उलटफेर कर दिया है। अब वो Gujarat को नीचे कर दिए हैं Points Table में और सबसे टेबल टॉपर बन चुके हैं rajasthan royals. rajasthan royals का पूरा जो Points Table है इस समय राजस्थान और Gujarat के मैच के बाद अपडेटेड Points Table वो आपके स्क्रीन पे है। rajasthan royals आपको टॉप पे दिख रही होगी, पांच मैचेस खेले हैं, चार जीत हासिल किए, एक हार हुआ है। मतलब इन्होंने मोमेंटम इस जो ipl टूर्नामेंट है उसमें पकड़ा हुआ है और पिछले साल जो उपविजेता उप विजेता हुए थे इस साल, ये जरूर इस चीज को कन्वर्ट करके विजेता बनने का प्रयास करेंगे। लखनऊ सुपर जायंट्स दूसरे स्थान पे पांच में तीन जीते दो हारे हैं। Gujarat तीसरे, आज का मैच वो हार चुके हैं, उनके भी पांच मैच में तीन जीत और दो हार है। पंजाब किंग्स चौथे स्थान पे है, चार में पांच में तीन जीत दो हार, उनके नाम भी शामिल है। केकेआर आज का मैच हार चुकी है, पांच में दो जीत तीन हार के साथ वो पांचवें स्थान पे है। सीएसके चार में दो जीत दो हार के साथ छठे, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर चार में दो जीत दो हार के साथ सातवें, मुंबई इंडियंस चार में दो जीत दो हार के साथ आठवें। आज मुंबई ने अपना मुकाबला जीता, केकेआर को हराया यहाँ पे। फिर सनराइजर हैदराबाद की बात करें, इनके चार मैच में दो जीत दो हार के साथ ये नौवें, और दिल्ली कैपिटल्स एज यूजुअल दसवें पे बनी हुई है, पांच मैच में एक भी जीता नहीं हुआ है, पांचों हारे हुए हैं और दसवें स्थान पे है। तो ये अपडेटेड Points Table है। Rajasthan royals इस जीत के साथ टॉप पे पहुंच चुकी है और वो इस मोमेंटम को IPL 2023 के अगले मुकाबलों में बरकरार रखने का प्रयास करेंगे। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।